नमस्कार दोस्तों, आज हम सभी इस वीडियो में Business Ideas में जानेंगे समेकित मुर्गी विकास योजना के बारे में। जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार और राज्य सरकार या फिर यूँ कहें कि भारत में हर राज्य में राज्य सरकार के द्वारा एक ऐसी योजना भी चलाई जा रही है जिसके तहत आप मुर्गी के विकास के लिए या फिर आपका मुर्गी का पोल्ट्री फार्म है तो आप उसे कैसे डेवलप कर सकते हैं, उसे ज़्यादा से ज़्यादा कैसे ग्रो कर सकते हैं, या फिर आप खोलना चाहते हैं पोल्ट्री फार्म तो उसके लिए क्या-क्या सरकारी योजना है जिसके तहत आपको लाभ मिल सकेगा और आपको आर्थिक सहायता भी मिल पाएगी इस योजना को शुरू करने में, इस बिजनेस को शुरू करने में। तो सबसे पहले दोस्तों आप ये जान लीजिए कि ये जो योजना है इसके तहत आपको क्या लाभ मिलेगी। 25 लो इनपुट प्रजाति के 28 दिन के चूजों को अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के चयनित लोगों को अंडा उत्पादन हेतु निःशुल्क उन लोगों में वितरण किया जाएगा। अगर आप SC या एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए ये योजना स्पेशली लॉन्च की है सरकार ने। आप कोई भी राज्य से हों, हर राज्य के लिए है। वैसे तो बिहार के लिए ये योजना अभी चल भी रही है और अन्य राज्यों में भी ये योजना चल रही है। चूजों के रात्रि शरण स्थल हेतु पिंजड़े के निर्माण के अनुमानित लागत दो हज़ार रुपये पर प्रत्येक लाभ लाभुकों को पचास प्रतिशत अर्थात एक हज़ार रुपये का अनुदान मिलेगा। तो आप आराम से दो हज़ार रुपये आपको लगेगा उसके चूजे को पिंजड़े के केज रखने के लिए, उसमें से एक हज़ार मतलब पचास प्रतिशत का सरकार आपको आर्थिक सहायता देगी। लो इनपुट प्रजाति के एक दिवसीय तीन हज़ार चूजों को प्रत्येक चरण में चार सप्ताह तक पालन हेतु मदर यूनिट के निर्माण पर तीन पॉइंट छः लाख के अनुमानित खर्च का पचास परसेंट भी सरकार आर्थिक सहायता करेगी, जो कि होता है एक लाख अस्सी हज़ार होता है। तो एक लाख अस्सी हज़ार भी आपको ये सरकार देगी और आपको इसे वापस नहीं करना है। योजना के लाभुकों को एवं मदर यूनिट के संस्थापकों का चयन संबंधित जिला पशुपालन पदाधिकारी द्वारा प्राप्त निर्देशों के तहत किया जाएगा। योजना पर वर्ष 2014-15 के लिए अनुमानित व्यय सत्रह करोड़ तीन लाख चालीस हजार रुपये था। तो अभी इस साल भी वर्ष 2017-18 में भी सरकार इस योजना के लिए कई कदम उठाए हुए हैं। तो आप अगर इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी पशुपालन विभाग जाएं और वहां से इस योजना के बारे में संपर्क करें। ज़रूर ये योजना वहां पे चल रही होगी और इससे आपको यकीनन लाभ होगा। तो इस प्रकार से आप अपने पोल्ट्री फार्म को ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करके उसे और लार्ज स्केल पे चला सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको अगर वीडियो ये पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करें और बने रहें Tricks Expert के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Tricks Expert को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लें और हम फिर मिलेंगे एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।